हेलो बच्चों, welcome to Carb Academy. और आज की क्लास में क्लास नवीं का गणित prashnawali 2.2 को सॉल्व करेंगे। ये 2.2 बहुत ही इजी prashnawali है। इससे पहले आप लोग 2.1 नहीं किए होंगे तो ज़रूर एक बार उसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और ये 2.2 आपके एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपके एग्जाम में इससे प्रश्न को पूछे जाते हैं। ओके, पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित पर बहुपद पाँच x minus four x square plus three के मान ज्ञात कीजिए, जिसमें आपको इसमें तीन क्वेश्चन है, एक्स इक्वल टू जीरो है, x equal to minus one और एक्स इक्वल टू थ्री। कहने का मतलब है कि ये जो दिया आपको पी एक्स का मान दिया है और उसी में एक बार जीरो रखना है, एक बार माइनस वन रखना है और एक्स का मान दो रखना है बारी बारी से। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, है बहुत इजी, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो हमारा दिया है ना, पहले तो हम ये लिखेंगे कि हमारा पहला प्रश्न है वो क्या है। पहला प्रश्न x बराबर जीरो के लिए दिया है, ठीक है। तो मेरे दोस्त ध्यान से देखना, ये जो दिया है ना ये पी एक्स का मान है। किसका मान है? पी एक्स का। हम लिखेंगे कि हमारा जो पी एक्स दिया है वो क्या दिया है, वो दिया है पाँच x minus four x square plus तीन दिया है। आपके पास किताब होना बहुत ही ज़रूरी है, यदि आपके पास किताब नहीं होगा तो किताब ज़रूर खरीद ले, ठीक है। अब देखो हमें तो x का मान जीरो देना है, तो लिखेंगे x बराबर x बराबर जीरो देने पर, क्या लिखेंगे, x बराबर जीरो देने पर, यानी जहां x है वहां हम जीरो रखेंगे। ये देखो हमारा p जीरो हो गया बराबर ये पाँच का पाँच, x में क्या कर रहा है पाँच गुना कर रहा है, तो यहाँ पर क्या कर देंगे जीरो लिख देंगे, क्योंकि x का मान जीरो रखना है, हमने जीरो रख दिया। माइनस यहाँ पर देखो क्या है फोर है, तो फोर इंटू एक्स का मान हमें तो जीरो देना है, तो जीरो का स्क्वायर हो जाएगा, अब प्लस तीन हो जाएगा। अब ये देखो पी जीरो बराबर पाँच रहे और जीरो से करेंगे जीरो माइनस जीरो का स्क्वायर जीरो और फोर से करेंगे जीरो अब प्लस तीन। अब ये देखो पी जीरो बराबर ये जीरो में से जीरो अब प्लस क्या है थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री, यानी पी जीरो इसका जो मान आया है वो क्या आया है थ्री आया है, यानी पहला का आंसर हो जाएगा थ्री यानी तीन, ठीक है। चलो इसका दूसरा प्रश्न देखो क्या बोला है, पहला का दूसरा।
वो आपको किताब में देखो क्या दिया है, x बराबर माइनस वन रखना है। क्या रखना है? माइनस वन, ठीक है। तो देखो ये भी क्वेश्चन जो है ना इजी ही है और ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे। पहले आपका जो पी एक्स का मान है ना ऊपर क्वेश्चन में, उसको आप लिखो पाँच x minus four x square अब प्लस ये थ्री गिवन है आपका। तो अब हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले यहाँ पर पी एक्स का मान माइनस एक रखेंगे बराबर पाँच एक्स का मान तो माइनस एक रखना है। अब तो आप लोग को पता चल रहा होगा ना, और एक्स का मान माइनस वन का स्क्वायर करेंगे, अब प्लस तीन हो गया। अब यहाँ से p minus one बराबर पाँच से और माइनस एक से गुना करेंगे माइनस पाँच, माइनस एक के स्क्वायर करेंगे तो प्लस एक हो जाएगा, अब माइनस चार से करेंगे माइनस चार हो जाएगा, अब प्लस तीन हो जाएगा। अब ये देखो p minus one बराबर ये कितना हो जाएगा, माइनस पाँच और माइनस चार, ये माइनस नौ हो जाएगा और प्लस तीन। यहाँ से p minus one बराबर माइनस नौ में से ये तीन जाएगा, क्या होगा माइनस छः, क्योंकि बड़ा का साइन लिखा जाता है। तो यहाँ पर देखो हमारा जो पहला का दूसरा का जो आंसर हुआ वो माइनस छः हो जाएगा, ठीक है। तीसरा देखो x बराबर क्या रखना है, दो रखना है। जो थर्ड क्वेश्चन है x बराबर दो रखना है। आइए इसको रखते हैं। इजी है, कोई ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। आराम से रिलैक्स होकर के बनाइए, कोई दिक्कत नहीं होगा। रखेंगे क्या, लिखेंगे पी एक्स बराबर क्या आपको दिया है क्वेश्चन में five x four x square और प्लस थ्री दिया है। अब ये एक्स का मान क्या रखेंगे, दो, हमने रखा दो। ये हो गया पाँच गुना दो माइनस चार गुना एक्स का मान दो भरना है ना, तो दो का स्क्वायर और प्लस तीन। यहाँ से P2 बराबर हो जाएगा पाँच दूना दस और दो का स्क्वायर चार और चार से करेंगे सोलह और प्लस तीन। यहाँ देखो P2 बराबर दस और तीन तेरह माइनस सोलह, तो P2 बराबर हो जाएगा ये माइनस तीन, यानी आपका जो आंसर आएगा वो माइनस तीन आ जाएगा। इसी के साथ दोस्तों हमारा पहला प्रश्न कंप्लीट होता है। और आपको कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और जिनको नाइन्थ की पूरी मैथ पढ़ना है वो हमारे मेंबरशिप में ज्वाइन हो सकते हैं। मेंबरशिप में ज्वाइन होने के लिए मात्र आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ लगता है। इसमें पूरा फुल कोर्स पढ़ाए जाते हैं।
यदि ज्वाइन करना होगा तो Carb ACADEMY ऐप को Download करना होगा। Carb ACADEMY ऐप को Download करने के लिए प्ले स्टोर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप है, वहाँ से Download कर सकते हो। और जिनको बातें समझ में नहीं आ रही कैसे क्या करना है तो इस नंबर पे आप कॉल करके सर से बात भी कर सकते हो। Eight three eight three eight nine six one one nine पर कॉल करके सर से बात भी कर सकते हो। कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत हो आपको बताएंगे कैसे कैसे आपको ज्वाइन करना है, कैसे क्या पढ़ना है। मात्र चार सौ निन्यानवे में पूरा मैथ कंप्लीट कराए जाएंगे, नोट्स मिलेंगे, डाउट क्लास मिलेंगे, बहुत सारे फंक्शन है जिसमें आपको सारे चीज़ मिल जाएंगे। जिनको ज्वाइन होना है जल्द से जल्द ज्वाइन हो, आपका मैथ बहुत अच्छे से कंप्लीट होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर चलते हैं कि हमारा क्वेश्चन नंबर टू क्या है। तो देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर टू पढ़िए एक बार किताब में कि निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक बहुपद के लिए पी जीरो, पी वन और पी टू ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें चार क्वेश्चन है ना, एक बार आपको जीरो पर मान निकालना है, ठीक है, एक बार एक पर निकालना है और एक बार दो पर निकालना है। आइए हम बारी बारी से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन इजी है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छे से समझ में आएगा, बस आप देखते रहो, ठीक है। और आपके पास किताब होना मेरे दोस्त बहुत ही ज़रूरी है। यदि आपके पास किताब नहीं है ना तो बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। पहला प्रश्न क्या है, पी वाई क्या है, पी वाई। ये कलम चल नहीं रही है, इसको हम चेंज करता हूँ। पी वाई बराबर क्या है, Y square minus Y, Y square minus Y plus one है, ठीक है। अब इसमें क्या क्या रखना है आपको, एक बार पी जीरो, एक बार पी वन, एक बार पी टू शायद है ना, पी टू है, अपने किताब में देख सकते हो। ये क्वेश्चन है मेरे दोस्त और इसे सॉल्व करना है तो सोचो कैसे क्या किया जाएगा। सबसे पहले जीरो रखेंगे, उसके बाद वन, उसके बाद टू। आइए हम क्या करेंगे, लिखेंगे कि y बराबर क्या रखेंगे, सबसे पहले जीरो, y बराबर जीरो रखने पर, जब y बराबर हमने जीरो रखा तो क्या हो जाएगा, p y जहाँ है वहाँ जीरो रख देंगे, इक्वल टू वाई स्क्वायर है, y का मान तो जीरो है ना, तो जीरो का स्क्वायर, और ये y का मान जीरो है तो जीरो और प्लस एक। ये देखो जीरो का स्क्वायर जीरो माइनस ये जीरो और प्लस वन, कंप्लीट इसको हल करोगे तो वन आ जाएगा। अब क्या रखेंगे, y का मान दो रखेंगे, लिखेंगे y बराबर दो रखने पर। इस तरह से प्रश्न बनेंगे मेरे दोस्त, ठीक है।
Y बराबर दो रखो तो लिखेंगे y या नहीं पी टू, यानी जहाँ जहाँ y है क्या रखेंगे इसमें, दो रखेंगे। अच्छा दो है कि एक है? एक है ना मेरे भाई, एक है, सॉरी दो वाला तीसरे में है, एक रखेंगे तो एक का स्क्वायर माइनस एक और प्लस एक, इसे हल करो, एक का स्क्वायर करेंगे एक, ये माइनस एक और ये प्लस एक, ये प्लस माइनस कैंसिल, क्या आएगा, एक आएगा। अब हम दो रखेंगे, y बराबर दो रखने पर, y बराबर दो रखने पर क्या होगा, P2 यानी P दो बराबर y का मान दो रखना है तो दो का स्क्वायर माइनस दो और प्लस एक, ये देखो दो का स्क्वायर चार और ये माइनस दो और प्लस एक, यानी कंप्लीट हमारा चार और एक पाँच, पाँच में से दो जाएगा ये तीन। समझ में आया या नहीं आया? आया सबको समझ में? कोई दिक्कत नहीं किसी को? चलो बहुत बढ़िया, हमने प्रश्न संख्या एक को सॉल्व किया। अब हम प्रश्न संख्या दूसरा का दूसरा देखते हैं। दूसरा का दूसरा देखो क्या है, पी टी क्या है, पी टी इक्वल टू, ये टी है प्लस नहीं है, ठीक है ना, इससे ध्यान देना है आपको। P T equal to two plus T plus two T square, two T square minus T cube, minus T cube है। अब देखो यहाँ पर पहले तो आपको हम बता दें कि यहाँ प्लस और टी में अंतर है, आप ध्यान से देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ टी है ना, उसके लिए क्या रखना है, सबसे पहले एक बार जीरो, एक बार वन और एक बार टू, बारी बारी से चेक करेंगे। एक बार टी का मान जीरो रखेंगे, टी बराबर जीरो रखने पर, टी बराबर जीरो रखने पर, चलो क्या होगा, ये पी टी का मान क्या रखना है जीरो, तो ये हो जाएगा दो प्लस टी का मान जीरो प्लस दो टी का मान रखना है जीरो का स्क्वायर माइनस जीरो का होल क्यूब। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जब इसको हम हल करेंगे तो ये टू का टू और ये जीरो का जीरो और ये सारे जीरो का जीरो और ये भी सारे जीरो का जीरो, यानी यह क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। एक बार टी का मान क्या रखेंगे, एक, टी बराबर एक रखने पर, टी बराबर एक रखने पर तो लिखेंगे पी वन बराबर ये दो, जहाँ जहाँ टी है वन रख देंगे, प्लस टू टी का स्क्वायर है तो वन का स्क्वायर और माइनस है वन टी का होल क्यू तो वन का होल क्यू हो जाएगा। इसे हल करो, ये टू, ये प्लस एक और ये प्लस टू और ये माइनस एक, यानी इसको देखो दो और तीन और दो पाँच में से एक जाएगा, ये हो जाएगा चार। अब एक बार टी का मान रखेंगे दो, टी बराबर दो रखने पर, ओके, तो ये हो जाएगा पी टू। तो यहाँ से आएगा, जहाँ जहाँ टी है ना वहाँ, जहाँ जहाँ टी है वहाँ टू रखेंगे, तो two plus two plus two, two का स्क्वायर और माइनस टू का होल क्यूब। इससे हल करो तो टू प्लस टू, दो दूनी के चार और चार दूनी आठ और ये भी आठ, यानी इसको हल करेंगे तो चार आ जाएगा। तो देखो हमारा फाइनली दूसरा का भी आंसर आ गया, ठीक है। I hope कि आप लोग को ये दूसरा भी समझ में आ गया होगा। अब दूसरा का तीसरा देखते हैं क्या है हमारा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देखो, P x equal to x cube है, स्क्वायर तो नहीं है ना, मेरे में दिख नहीं रहा सही से, शायद एक क्यू ही है, ठीक है। इसको हम सॉल्व करते हैं। पी एक्स इक्वल टू क्या दिया, Q, P x equal to Q है। और सबसे पहले आपको क्या करना है, जो हमारा जीरो एक और दो पर चेक करना है ना, ऊपर में देख सकते हो क्या चेक करना है, P zero P one P two, सही है। हम सबसे पहले x बराबर जीरो रखते हैं, x बराबर जीरो रखने पर यानी क्या हो जाएगा पी जीरो, और जहाँ x है वहाँ जीरो रख लेंगे तो जीरो का क्यू क्या होगा जीरो। अब क्या करेंगे, एक बार एक रखेंगे, x बराबर एक रखने पर क्या हो जाएगा पी वन हो जाएगा और वन का कर देंगे होल क्यू, ये होगा वन। एक बार क्या रखना है दो, एक्स बराबर दो रखने पर ये हो जाएगा पी टू, तो ए टू का हो जाएगा होल क्यू, यानी ये आ जाएगा दो दूनी का चार, चार दूनी का आठ। ये देखो हमारा दोस्त कंप्लीट हुआ। थर्ड के बाद फोर देखो, फोर क्वेश्चन क्या है आपका कि P x equal to, P x equal to x minus one और एक्स प्लस वन है, ये आपका क्वेश्चन है। ओके, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जीरो रखेंगे ना, एक्स बराबर जीरो रखने पर, x बराबर जीरो रखने पर क्या हो जाएगा, ये पी जीरो हो जाएगा। और देखो जहाँ जहाँ एक से जीरो रख दो, जीरो माइनस एक और जीरो प्लस एक, ये क्या हो जाएगा, जीरो में से माइनस वन जाएगा तो माइनस वन और जीरो प्लस वन ये हो जाएगा वन, ये वन और माइनस वन से करेंगे हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। एक्स बराबर एक रखने पर, क्योंकि एक भी रखना है दो भी रखना है, आइए ये हो जाएगा पी वन, यानी जहाँ जहाँ एक से क्या रखेंगे वन, जहाँ जहाँ एक से वन रखेंगे, वन में से वन जाएगा जीरो और वन वन टू, जीरो और टू से मल्टीपल करेंगे जीरो हो जाएगा। एक बार रखेंगे एक्स बराबर दो, लिखेंगे एक्स बराबर दो रखने पर ये हो जाएगा पी टू, जहाँ जहाँ एक से क्या रखेंगे टू, जहाँ जहाँ एक से टू रखेंगे, टू में से वन जाएगा वन, टू और वन थ्री, थ्री और वन से करेंगे तो थ्री। ये देखो आपका आंसर। I hope कि आप लोगों को एक क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन नंबर टू भी हम लोग का कंप्लीट हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को देखेंगे, ठीक है। और पार्ट वन में हम इतना ही रहने देते हैं, पार्ट टू में हम क्वेश्चन नंबर थ्री से सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए क्लास इतना ही रहने देते हैं, कल की क्लास में हम लोग पार्ट, पार्ट टू में क्वेश्चन थ्री से सॉल्व करेंगे। और ध्यान रहे कि डेली अब क्लास चलेंगी। अभी दो तीन दिनों से गैप हो गया था क्योंकि हम कहीं घूमने चले गए थे रक्षाबंधन की वजह से, बट अब हमारा रेगुलर क्लास चलेगी। आप लोग पेशेंस बनाए रखो, विश्वास बनाए रखो, हम आपको बहुत अच्छे से पढ़ाने वाले हैं, तो घबराना नहीं है, ठीक है। तो आज की क्लास इतना ही रहने देते हैं। बाकी थर्ड क्वेश्चन आप खुद से भी ट्राई करके बना सकते हो, क्योंकि इतना ज़्यादा आपको बनाने आ गया होगा तो आप ट्राई करो, बन सकता है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। और क्लास अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ओके। और जितने हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करिएगा। हम आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं मेरे दोस्त, तो आपका यही बनता है कि आप कम से कम अपने फाइव स्टूडेंट के पास इस वीडियो को या मेरे चैनल के बारे में, ये मेरा चैनल नहीं है मेरे भाई, आपका चैनल है, इतना समझ लो, तो बताओ सबको, ठीक है। तो जिनको पूरा फुल कोर्स पढ़ना है वो हमने नंबर दे ही दिया है कि इस नंबर पे कॉल करके सर से बात भी कर सकते हो, नाइन है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, कल की क्लास में सात बजे। Thank you so much दोस्त।